सुप्रभात बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं पाठ क्रिया। क्रिया मतलब काम करना। तो गद्यांश देखते हैं। सुबह हो चुकी है, अंधेरा नष्ट हो गया है, पक्षी चहक रहे हैं, सूरज उदय हो रहा है, बच्चे विद्यालय जाएँगे, किसान खेत को जाएँगे, सारे प्राणी अपना अपना काम करेंगे। तो बच्चों, इस गद्यांश में बहुत सारे क्रिया शब्द दिए हुए हैं, जिससे हमें पता चल रहा है कि काम हो रहा है या किया जा रहा है। सुबह हो चुकी है, अंधेरा नष्ट हो गया है, पक रहे हैं, सूरज उदय हो रहा है, बच्चे विद्यालय जाएँगे, किसान खेत को जाएँगे, सारे प्राणी अपना अपना काम करेंगे। तो परिभाषा हुई, जिन शब्दों से किसी कार्य के करने या होने का पता चलता है उन्हें क्रिया कहते हैं। तो आगे देखते हैं बच्चों, क्रिया के दो भेद होते हैं, अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया। अकर्मक मतलब बिना कर्म के और कर्म के साथ। अकर्मक मतलब जिस वाक्य की क्रिया को कर्म की आवश्यकता नहीं होती है उसे हम अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे हाथी चल रहा है, गाय जा रही है। फिर आता है सकर्मक क्रिया। जिस वाक्य की क्रिया को कर्म की आवश्यकता होती है उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे फल वाली फल बेच रही है। अब सकर्मक क्रिया की सबसे बड़ी पहचान क्या होती है बच्चों, कि सकर्मक क्रिया के साथ हम क्या, किसे या किसको करके प्रश्न पूछ सकते हैं। यानी जहाँ पर भी हमें क्या, किसे और किसको का उत्तर मिलता है वह सकर्मक क्रिया है। जैसे रमा पत्र पढ़ रही है, आप यहाँ पे प्रश्न पूछ सकते हैं रमा क्या पढ़ रही है, तो उत्तर आएगा रमा पत्र पढ़ रही है। उसी तरह से फल वाली फल बेच रही है, तो यहाँ पर हम प्रश्न पूछ सकते हैं फल वाली क्या बेच रही है, तो उत्तर आएगा फल वाली फल बेच रही है। तो बच्चों आपने देखा यह पाठ आपका क्रियाकलाप में है, तो हम इसको अभी इतना ही समझेंगे। आगे का पाठ आप अगली कक्षा में विस्तार से समझेंगे। तो हमने अभी सीखा कि क्रिया क्या होती है। क्रिया मतलब काम करना। जब भी कोई काम होता है या काम किया जा रहा होता है तो उसे क्रिया कहते हैं। और क्रिया के दो भेद सीखे, अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया। अकर्मक क्रिया मतलब जिसमें कर्म की आवश्यकता नहीं होती और सकर्मक क्रिया जहाँ पर कर्म की आवश्यकता होती है। जैसे कि हमने उदाहरण में लिया था अकर्मक क्रिया का, हाथी चल रहा है, गाय जा रही है। अब यहाँ पे हम क्या करके प्रश्न नहीं पूछ सकते, लेकिन फल वाली फल बेच रही है, यहाँ पे हम क्या करके प्रश्न पूछ सकते हैं कि फल वाली क्या बेच रही है, तो उत्तर आएगा फल वाली फल बेच रही है। रमा पत्र पढ़ रही है, प्रश्न पूछा जा सकता है रमा क्या पढ़ रही है, तो उत्तर आएगा रमा पत्र पढ़ रही है। आशा करती हूँ बच्चों आपको यह पाठ समझ में आ गया।